दोस्तों, एक्टर shashi Kapoor जी की birth Anniversary पर उनको याद करते हुए आज उनसे जुड़ी हुई कुछ अनसुनी बातें। आज अगर shashi Kapoor होते तो पूरे 86 इयर्स के होते। उनका जन्म हुआ था 18 मार्च को। बात है 1937 के आसपास की। उन दिनों में Prithviraj Kapoor imperial drama company में काम करते थे और वो हीरो बनना चाहते थे। स्ट्रगल का दौर था और उन्हीं दिनों में उनकी पत्नी राम सरणी प्रेग्नेंट हो गई, लेकिन वो इस बात से बहुत दुखी थी। वो नहीं चाहती थी कि उनके परिवार में कोई और बच्चा जन्म ले, क्योंकि इससे पहले राज कपूर और शम्मी कपूर उनके दो बेटे ऑलरेडी थे और वो तीसरे बच्चे को एकदम से एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी। तब उन्होंने सोचा कि इस बच्चे को कोख में ही ख़त्म कर दिया जाए और वो इसी जद्दोजहद में लग गई। कई बार उन्होंने अपने आप को साइकिल से गिराया, सीढ़ियों से गिरी और रस्सी भी जंप की, लेकिन कुछ नहीं हो पाया। जिसको खुदा दुनिया में लाना चाहता हो उसको कोई नहीं रोक सकता। और फिर आखिरकार अगले साल 18 मार्च 1938 को उनके घर में एक प्यारे से बच्चे ने जन्म लिया, जिसको लोगों ने आगे चलकर shashi Kapoor के नाम से जाना पहचाना। 1995 में shashi Kapoor जी ने ही फिल्मी बीट नाम की एक मैगजीन में इस सारे किस्से को बताया था। बचपन में उनका नाम बलबीर राज कपूर रखा गया था, लेकिन उनकी माता उनको फ्लूकी कहकर बुलाती थी। संयोग, इसका मतलब होता है संयोगी, क्योंकि वो अनचाहे तौर पे पैदा हो गए थे। फिर आगे चलकर पृथ्वीराज कपूर जी ने पृथ्वी थिएटर की स्थापना की और उसमें लग गए। साथ में छोटे shashi Kapoor भी सेट पर अक्सर रहा करते थे। उन्हीं दिनों में shashi Kapoor ने film आग और आवारा में राज कपूर के बचपन का रोल भी किया। shashi Kapoor से जुड़ा एक किस्सा ये भी है कि वो बचपन में जब स्कूल में थे तो उनके बहुत ही करीबी दोस्त हुआ करते थे भारत के बहुत ही मशहूर cricketer wicket keeper Farokh Engineer. एक बार जब shashi Kapoor और फारूख इंजीनियर क्लास में जब छोटे थे तो कुछ बातचीत कर रहे थे, तभी टीचर ने देखा और टीचर ने shashi Kapoor की तरफ एक डस्टर फेंक कर बहुत तेज़ी से मारा और तब फारूख इंजीनियर ने उस डस्टर को अचानक से कैच कर लिया। ये डस्टर shashi Kapoor की सीधी आंख में आकर लगता और सिर्फ एक इंच पहले फारूख ने उस डस्टर को कैच कर लिया और shashi Kapoor की आंख बच गई। उसके बाद जब shashi Kapoor स्टार बन गए तब फारूख इंजीनियर अक्सर उनसे मिलते थे और कहा करते थे, उनको चिढ़ाते थे कि शशि, अगर मैं उस दिन वो डस्टर कैच नहीं करता तो तुझे फिल्मों में किसी डाकू का रोल मिलता।
फिर साल आया 1955। shashi Kapoor 17 साल के हो चुके थे। वो अपने पिता के साथ पृथ्वी थिएटर से जुड़े हुए थे। तब किसी शो के दौरान जब कोई शो स्टार्ट होने वाला था, तब shashi Kapoor ने एक दिन पर्दे के पीछे से देखा कि कितनी ऑडियंस है। वो ऑडियंस को देखने लगे तो उन्होंने देखा कि एक चौथी रो में एक बहुत ही खूबसूरत कोई विदेशी लड़की बैठी हुई है। shashi Kapoor की नज़रें उस लड़की पर एकदम अटक गईं। बाद में पता चला कि ये लड़की Jenifer है, जो कि शेक्सपियराना ग्रुप की थिएटर की मेंबर है। shashi Kapoor Jenifer को देखकर ही उनको पसंद करने लगे। shashi Kapoor उन दिनों में बहुत ही हैंडसम हुआ करते थे। एक किस्सा ये भी है कि इटालियन एक्ट्रेस जीना उन पर फिदा हो गई थी और shashi Kapoor को बहुत ज़्यादा पसंद करने लगी थी। एक दो बार मिलने के बाद जीना ने shashi Kapoor को फूलों का एक गुलदस्ता भिजवाया, लेकिन जीना को ये गलतफहमी थी कि shashi Kapoor का नाम मधुर है। उन्होंने ये गुलदस्ता मधुर जाफरी के नाम पर भिजवा दिया, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं आया क्योंकि क्योंकि गुलदस्ता shashi Kapoor के पास नहीं पहुंचा। फिर अगले दिन जीना ने shashi Kapoor से पूछा कि तुमने जवाब क्यों नहीं दिया। तब shashi Kapoor ने मजाक में मुस्कुराते हुए कहा कि एक छोटी सी गलतफहमी से उनके हाथ से एक अच्छा खासा मौका चला गया और फिर बात आई गई हो गई। लेकिन shashi Kapoor अक्सर Jenifer से मिला करते थे, लेकिन वो बहुत ही शर्मीले स्वभाव के थे और एक दो मुलाकातें होने के बाद धीरे-धीरे दोनों एक दूसरे के करीब आए, दोनों एक दूसरे को समझने और पसंद करने लगे और दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते थे। लेकिन पृथ्वीराज कपूर नहीं चाहते थे कि उनके घर में कोई विदेशी लड़की आए। बहुत जद्दोजहद के बाद पृथ्वीराज कपूर तो मान गए, अब Jenifer के पिता नहीं मान रहे थे। तब आखिर Jenifer ने shashi Kapoor से कहा कि हम दोनों बालिग हैं और हम दोनों अपनी शादी का फैसला कर सकते हैं। उसके बाद दोनों की शादी हो गई साल 1958 में। शादी के एक साल के बाद shashi Kapoor और Jenifer के यहाँ जन्म हुआ बेटे कुणाल का। लेकिन तब भी shashi Kapoor अपने माता-पिता के साथ ही रहा करते थे, उस थिएटर में ही लगे रहते थे, उनका अपना कोई काम या कोई पहचान नहीं थी। उसके बाद पृथ्वी थिएटर में ही काम करने वाली अजरा मुमताज ने एक बार shashi Kapoor से कहा कि अब तुम बाप बन गए हो, तुम पर जिम्मेदारियां ज़्यादा हैं, तुम अपने पैरों पर खड़े कब होगे, अपनी पत्नी का ख्याल कब रखोगे। ये बात shashi Kapoor के दिल पर लग गई। उन्होंने देखा कि Jenifer एक साल पुराने कपड़े पहने हुए है और वो बहुत टाइम से कहीं बाहर खाना खाने भी नहीं गए। तब shashi Kapoor ने अपने दम पर कुछ करने की सोची और वो मिले डायरेक्टर सोहराब मोदी से। सोहराब मोदी के साथ shashi Kapoor ने कई फिल्मों में एज ए असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया और फिर साल 1961 में उनको एज ए हीरो पहली film मिल गई धर्मपुत्र।
उसके बाद की फिल्में प्रेम पत्र, चार दीवारी, मेहंदी लगे मेरे हाथ, ये फिल्में भी बॉक्स ऑफिस पर कुछ ज़्यादा कमाल नहीं कर पाईं। shashi Kapoor की इतनी सारी फिल्में फ्लॉप हो जाने के बाद कोई भी बड़ी हीरोइन shashi Kapoor के साथ काम नहीं करना चाहती थी। shashi Kapoor के हालात काफ़ी ख़राब हो गए थे, पैसे की तंगी हो गई थी। इसी बीच shashi Kapoor ने अपनी पसंदीदा स्पोर्ट्स कार भी बेच डाली और पत्नी Jenifer का बहुत सारा सामान भी बेच दिया ताकि घर का खर्च चल सके, वो अपने दम पर कुछ कर सकें। दौर मुश्किल था और तब उनका हाथ थामा मशहूर एक्ट्रेस नंदा ने। उन्होंने कहा कि वो shashi Kapoor के साथ कोई भी film करेंगी और तब उनको film मिली जब जब फूल खिले। इस film ने तो और इसके गानों ने तो जैसे तहलका मचा दिया, एक तूफान सा आ गया था। Super duper hit film, super duper hit गाने, shashi Kapoor बन गए सुपरस्टार।
परदेसियों से न अखियां मिला, देसियों को है एक दिन जाना।
नंदा की इस हेल्प से shashi Kapoor की जिंदगी बदल गई, सब कुछ बदल गया। shashi Kapoor के पास फिल्मों की लाइन लग गई और उसके बाद तो उन्होंने एक से बढ़कर एक सुपर हिट फिल्में दी। उनकी जोड़ी बनी सुपरस्टार Amitabh Bachchan जी के साथ, जिसको लोगों ने बहुत पसंद किया। फिर एक वक्त ऐसा आया जब shashi Kapoor इंटरनेशनल एक्टर बने, वो भी भारत के पहले इंटरनेशनल एक्टर। उन्होंने English film Heat and Dust में काम किया और करीब 10 से ज़्यादा English movies में उन्होंने एक्टिंग की, जो लोगों ने काफ़ी पसंद की। फिर साल आया 1982 और ये साल shashi Kapoor की ज़िंदगी में एक तूफान लेकर आया, जब उनको पता लगा कि उनकी जान से प्यारी पत्नी Jenifer को कैंसर हो गया है। Jenifer कैंसर से लड़ती रहीं और 2 साल के बाद Jenifer ने दम तोड़ दिया। shashi Kapoor इस बात से पूरी तरह से टूट गए थे, क्योंकि Jenifer ही थी जो उनका पूरा ख्याल रखती थी और उनकी लाइफ में बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही थी Jenifer. Jenifer के जाने के बाद shashi Kapoor घर में अकेले पड़े रहते थे, किसी से बात नहीं करते थे, डिप्रेशन में चले गए थे, वो रोए भी नहीं थे, बस हमेशा Jenifer की यादों में गुमसुम रहते थे। एक बार वो गोवा के बीच पर गए और वहां पर बोट लेकर वो गोवा के गहरे समुंदर में चले गए और तब पहली बार वो फूट फूट कर चिल्ला चिल्ला कर Jenifer को याद करके रोए थे। इस बात का खुलासा उनके बेटे कुणाल ने ही एक इंटरव्यू में किया था। shashi Kapoor ने Jenifer के साथ 28 साल, खूबसूरत 28 साल बिताए और उसके बाद Jenifer के बिना 31 साल बिताए। shashi Kapoor ने कहा है कि 31 सालों में उन्हें कभी भी ये ख्याल नहीं आया कि वो दूसरी शादी कर लें। उनके लिए Jenifer की यादें बहुत थीं जीने के लिए।
फिर आया साल 2017, shashi Kapoor हो गए थे पूरे 79 इयर्स के और इसी साल shashi Kapoor भी हम सब से जुदा हो गए और पीछे छोड़ गए अपनी खूबसूरत स्माइल, खूबसूरत एक्टिंग, गीत, फिल्में और जाने बहुत कुछ। तो shashi Kapoor का आपको कौन सा गीत, कौन सी film पसंद है ज़रूर बताइएगा। आज मुझे लगा ये बातें आपसे शेयर करनी चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आप लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखें और देखते रहें Retro Shavez। जय भारत, जय हिंद।